नमस्कार जैमा भगवानी मैं एश्टुर्वादमान सारस्वाथ स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूटूब चेनल पर आज कथाओं का करम आगे बढ़ाते वे कार्तिक महतम्य का सत्रुमा अध्याई आज राजा पृतु और नारज जी के बीद सम्वाद चल रहा था जिसमें सत्रुमा अध्याई में भगवान शिव के गणों का जलंदर के साथ महायुद चल रहा है कथा को आगे बढ़ातने से पहले जिन्होंने चनल को सस्क्राइब नहीं कर रखा है वो चनल को सस्क्राइब कर लें और आगामी वीडियो भी आप देखते रहें और लाइक और सस्क्राइब करते रहें नारज जी कहते हैं कि उस समय सिवजी के गण प्रबल थे और उन्होंने जलंदर के शुम्ब और निसुम्ब महासुर काल्यमी आदी को प्राजित कर दिया यह देकर सागर कुतर जलंदर एक रत पर जिसकी लंबी पता का लगी वी थी उस पर चड़कर युद भूमी में आकर घोर संग्राम करने लगा इधर जैसिल संकर के गण भी युद में तकपर होकर गरजने लगे इस प्रकार दोनों से नाओं के बीच हाती गोडे रत संक भेरी था दोनों और के वीरों के सिंग नांद से प्रत्वी तरस्थ हो गई तक पस चाज लंदर ने कुहरे के समान बाणों को फेरा कर प्रत्वी से लेकर आगास तक व्याप्त कर दिया और नंदी को पांच गनेश को पांच वीरभद्र को एक तथा बीच बाण मार कर उनके शरीर का छेदन कर दिया और मेक के समान गरजन करने लगा यह देखकर रुद्र पुत्र कार्तिक के नेवी दित्य राजलंदर को अपनी पीट पर उठा कर नीचे पटक मारा और घोर गरजन किया जिसके अगहाद से वह प्रत्वी पर गिर पड़ा प्रंतु वह इतना बली था कि सिग्र ही उठकर खड़ा हो गया और क्रोधा विष् पर सो गए गनेश जी और नंदी विव्याकुल होकर गदा प्रहार से प्रत्वी पर गिर पड़े वीरबद्र का शिर्फट गया और भूसा रक्त बहने लगा वीरबद्र को प्रत्वी पर गिरा देखकर संकर के गण चिलाते हुए संक्राम भूमी को छोड़कर बड़े वे युद्भूमे में आ पहुंचे तब उनको आया देखकर उनके प्राजित गण फिर लोटा आए और सिंग नाद करते वे आयूद्हों से देत्यों प्रप्रहार करने लगे भीशन रूप धारी रुद्र को देखकर देत्य भागने लगे तब युद्ध में अपने देत्यो को प्राहन मुख होते देखकर जलंदर हजारों बान छोड़ता हुआ भागवान संक्र की ओर दोड़ा उसके सुम्ब निसुम्ब आदे वीर भी क्रोध से अपने होठों को काटते वे भागवान संक्र की ओर दोड़ने लगे इतने में भागवान संक्र ने जलंदर के सब ब बलाहग का सिर भी काट दिया धमसर भी मारा गया शिवगन चिसिखा ने प्रचंड नामक देत्य का सिर काट डाला किसी को सिवजी के बेल ने मारा और कई उसके बाणों द्वारा मारे गई यह देखकर जलंदर अपने शुम्ब आदी देत्यों को दिकारने लगा और भेवितो को देरे देने लगा पर किसी प्रकार भी बहे गरस्त देत्य दोबारा युद्ध भूमी में आने को त्यार ने हुए देत्य से नामे पलायन सा हो गया तब महा पुर्द जलंदर शिवजी को अपनी और ललकारने लगा साथ ही उसने सतर बाण मार कर शिवजी को दग्द कर दिया तदा ओर भी बहुत से बाणों का प्रहर किया इस प्रकार महा युद्ध चलता रहा शिवजी उसके बाणों को काटते रहे यहां तक कि उन्होंने जलंदर की दुजा चत्र और धनूस आदी भी काट गिराए फिर साथ बाण मार कर उसके स्रीर को आभात पहुंचाया धनूस के कट जाने से जलंदर ने एक प्रचंड बाण मार कर उसकी गधा के टुकडे टुकडे कर दिये तब उसने समझा कि यह मुझ से अधिक बलवान है अदेव उसने गंधर भी माया उत्पन कर दी अनेक गंधर और अपसराओं को गण उत्पन हो गए और मिर्दंग तरी नेत्र भागवान संक्र का रूप धान करके ब्रिसव पर बैठकर पारवती के साथ जा पहुंचा उदर जब पारवती ने अपनी पती को आते देखा तो अनेक सक्षियों का साथ त्याग दिया और आगे आई पारवती को देख यह कामा उत्तर जलंदर वेर्यपत्न हो गया गोरी ने उसे दानव संजा वे अंतर ध्यान हो कर उत्तर की और मानस पर चली गई तब वहां पारवती को ने देखकर जलंदर फिर सिव जी की और लोटा इधर पारवती जी ने भागवान विश्नु को गुला कर देत्य धन का वह कृत्य कहा यह प्रसंग किया कि आप इस से अवगत हैं क्या भागवान विश्नु ने हाद जोड़ कर और सिर नवा कर उतर दिया आपकी कृपा से मुझे सब कुछ ग्यात हो गया है हे माता जो आग्या हो पालन करूं जगन माता ने विश्नु जी से कहा कि उस देत्य ने जो मारग में मारग खोला है उसका अनु भागवान विश्नु उसको सिरोधार्य कर चल करने के लिए जलंधर के नगर की ओर गए इस परकार 18 अध्याय पूर्ण हुआ आगे 19 अध्याय में भागवान विश्नु द्वारा जलंधर का रूप बना कर उसके पतनी व्रिंदा का पतिवर्त धर्म भष्ट करना उसके द् पतनी व्रिंदा पतिवर्ता नारी थी उसकी वजय से जलंधर की मृत्यू नहीं हो पा रही थी इसलिए भागवान विश्नु को यह चल करना पड़ा आगे की कथा 19 अध्याय कल 19 अध्याय का व्रितांत होगा जिसमें भागवान विश्नु द्वारा जो माया रची जाएग वह कथा होगी और भागवान शिव और जलंधर का महा युद्ध भी चल रहा है उसे सुनते रहिए जैमा भवानी जै स्री राम